हेलो एब्रिवन कैसे हैं आप लोग आज है रवीबार आसाम और नौटिस के करेंट इफेर्स के इस भाग में आज हम मेई 17 से लेके मेई 23 तक है यानि कि पिछले रवीबार से लेके इस शनिवार तक के सबसे जो ज़्यादा इंपोर्टेंट करेंट इफेर्स है जो आपके ए लोग को मिलना बहुत ही मुश्किल होता है इन कंपेरिजन तो नेशनल इंटरनेशनल करेंट इफेर्स तो इसको यहां पर एक ऐसी अनोखी इनिशिटीव है जिसके जड़िए हम लोग कोई भी जो एक्जाम के लिए आप लोग जो इस वीडियो के जड़िए यहां पर जो प्राप कर सकता है तो हर बार की तरह इस बार भी हम नौटिस्ट के एक टॉपिक से ही शुरुआत करेंगे तो आप लोग जैसे की जानते हैं पिछले कई दिनों से जो इस जोन ऑफ इंडिया है यहां पर जो साइक्लों इंथे सूपर साइक्लों अमफान जो है यह इसकी यहां पर काफी प्रॉब्लेम कीरेट कर चुकिए है वेस बंगोल में लगभग बाइस लोगों की यहां पर जान भी जा चुकिए है तो यहां पर जो एंडिर्फ के जो जवान भी नूट किया गया है और भारत के प्रधान मंत्री ने रिसेंटली इसको जो है विजट भी कि तो यहां पर हम लोग थोड़ा फ़ा एक आइडिया लगा दिते हैं कि जो साइक्लोन है यह एक्षिली फॉर्म कैसे होती है तो देखे यहां पर जाती है तो इसका खाली जगह को यहां प करने के लिए घंडी हौवा यहां से आ जाती है तो घंडी हौवा यहांपर जब उपर हुपार जाती है गरम हवा यह इसके visão evaporation के वैसे यहाँ पे cloud formation होती है तो यहाँ पे गरम हवा और ठंडी हवा एक दूसरे को यहाँ पे rotate करती है और यह complete जो set होती है यहाँ पे जो cloud के साथ यहाँ पे यह बहुत ही तेजी से यहाँ पे घूमना start हो जाती है तो यह actually लगभग 18 से 19 मैं तक जो है यहाँ पे अंडम होती है तो यहाँ पे ग्रेजुली यह आते आते उरिस्सा में और जो बंगलादेश वेस बेंगल मिहा फे काफी तबाही मचा चुकी है तो यह cyclone अंफान यह नाम एक्चुली थाइलन ने दिया था इसका नाम एक्चुली अंपान से आता है तो अंपान का यहाँ पे meaning है ए इसका जो effect North Eastern States में हो यहाँ पिर जो आसाम में काफी ज़्यादा यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर जो है स्टेट डिजास्टर रिलीव फोर्स के भी यहाँ पर जो जवान न्यूक किया हैं काफी प्रिकोशन भी ले गया है जो IMD Indian Meteorological Department यहाँ पर काफ इसको रिलीज कर दिया है तो यहाँ पर मार्च और एप्रिल मेहन ने क्या जो करेंट एफेर्स के कंपाइलेशन यहाँ पर आप लोग उसका PDF डाउनलोड कर सकते हैं और रिसेंटली हम लोगों ने आसाम और नॉर्टिस्ट का जो flashback series 2019 इसका जो MCQ हम लोगों ने अप्लोड किया है तो complete MCQ जो है पूरे साल का आसाम और नॉर्टिस के जो आपके exam point of view के हिसाब से बहुत ही जादा important है 200 best question जो यहाँ पर आपको उपलब्ध होगी तो यहाँ से आप उसको study कर सकते हैं बहुत ही useful है किसी भी आपकी APSC exam हो या कुछ भी competitive exam के लिए बहुत जादा important तीनो ही books के link मैंने description में दे दिये हैं और इस video का जो note है आज शाम तक आपको हमारे website में मिल जाएगी और अभी तक हम लोग ने आसाम और notice के current reference के जितने भी questions जितने भी videos discuss किया है उसको playlist बना के भी मैंने description में दे दिये हैं वहाँ से आप उसको follow कर सकते हैं तो चलिए आज का video श इसकी स्थापना कब होई थी तो two client tea research institute यहाँ पे recently जो scientist है उन्होंने बताया है कि जो black tea आसाम में जो black tea उत्पाधन होती है यह जो है covid-19 को यहाँ पे control के दिये काफी फाइदमन्द हो सकता है तो यहाँ पे black tea में क्या होता है कि immunal और antibacterial antiviral properties भी होती है जो यहाँ पे immune system क को मजबूत करती है तो यहाँ पे black tea में एक component होती है जिसका नाम है thiaflavin तो thiaflavin जो है यहाँ पे यह बहुत ही useful है hepatitis C influenza virus से यहाँ पे निपटने के लिए तो यहाँ पे आसाम में जो अलग अलग शोध से पता चला गया है कि आसाम के जमीन से जो भी black tea पाये जाता है जो black tea की production होती है उसमें thiaflavin की जो मात्रा काफी जादा होती है तो black tea की जो extract होती है उसको काफी effectively जो अलग-अलग disease है जैसे कि यहाँ पे neurological disorder हो या फिर जो cardiovascular disease हो उसके लिए भी यहाँ पे यूज क्या जाता है as medicine और यहाँ पे जो thiaflavin में pre-dominant aminocin भी present होती है जो यहाँ पे weight loss के लिए भी काफी फाइदे में होते है तो इसका सही उत्तर है टुकलाइ tea research institute इसकी स्थापना होई थी 1911 में जुड़हाट में तो यहाँ पे देखिए कि यह पहले जो है Indian tea association का एक जो scientific department के हिसाब से इसको start किया गया था Indian tea association इसकी शुरुवाद होई थी 1881 में इसके जो chairman में के नाम है डॉक्टर प्रभात कमल बैसबोर्वा और ITA जो है Indian tea association के जो headquarter है वो है कोलकता में तो आपको मुझे comment box पे लिखके बतानी है कि international tea day यानि कि international चाय दिवस जो है यह कौन से दिन मनाया जाता है और जो ITA के अलग-अलग जो journal offices है जैसे कि गौहाटी जुडहाट टैसपूर्ट, डिब्रुगर, बिना गुरी सिल्चर, बागडोगराट और डाजीलिंग में तो ITA के अंदर लग-भग 400 से 425 से ज्यादा tea garden जो है आसाम, West Bengal यहां से अलग-अलग जगाव से registered है तो यहां पर देखिए हर question के साथ हम लोग जितना possible हो से के in and out हम लोग जो है उसके related information discuss करते हैं ताकि आप लोग को काफी यहां पर समझने में आसानी हो तो recently कौन से राजजा ने यहां पर एक press release किया है कि लग-भग 300 जो कैदी है जेलों से उनको release किये जाएंगे तो यह जो राजजा है आसाम इसका सही उत्तर है आसाम तो यहां पर लग-भग 3,160 जो कैदी है या जो ही इनमेट से इनके जो detention center या जेल से उनको release कर दिया जाएगा तो इसमें अलग-अलग जो COVID-19 के पेंडमी के वएसे जो भी prisoners है उनलों को यहां पर decondition ना हो जेल में इनके लिए उनको release कर दिया गया है तो यहां पर आसाम के जो inspector general of police है दशर दास नहीं यहां पर mention किया है कि यह prisoners को यहां पर जो एक particular period के लिए उनको release कर दिया जाएगा जेल है और इसमें total capacity है 8500 तो तो अभी जो आसाम में 8938 जो कैदी मौजूद है तो आप एक अंदाजा रगा सकता है कि लगभग 400 लगभग 400 के आसपास यहां पर कैदी जो है यहां पर मौजूद है यहां पर तो इन लोग को यहां पर रिलीज कर दिया गया है तो काफी यहां पर congestion हो रही है तो इसके लिए भी यहां पर mention किया गया है तो यहां पर Supreme Court ने भी High Court और Union Territories को जो है एक order दिया था एक direction दिया था कि यहां पर जो भी jailbird से यहां पर जो minor crimes यहां पर इंटरनें बेल के द्वारा उनको रिलीज कर दिनी चाहिए और गोहांटी High Court ने भी जो border wing है आसाम पुलिस को यहां पर बोला है कि जो declared foreigners है जो अल्रेडी दो साल detention center में complete कर चुके है उननों को भी temporarily release करनी चाहिए तो आसाम में total 6 detention camp centers है जो डिब्रुगर, सिल्चर, तैसपूर, जूरहार, कुकराजर और ग्वालपडा में और ग्वालपडा detention center जो मोर्तिया में है तो इंडिया का पहला और सबसे बड़ा detention center है जिसमें illegal immigrants को रखा जाता है और यह detention center अच्छली इतना है जो साथ football ground के बरावर होगी तो रिसेंटली घोड़े घोड़े अंगणवाडी और घोड़े लाउजिका भूल यह दो स्कीम जो है लॉंच किया गया है कौन से जिस्ट्री में कौन से जिला में तो यह जो एक्चुली यह स्कीम जो है लॉंच किया गया है जूरहार्ट मे यहां पर जो रॉष्णी कुराती जी है उन्होंने इसको रिलीज किया है तो यहां पर जो भी खारिफ वेजिटेबल से उसके सीड्स जो है लोगों को यहां पर डिस्ट्रीट किये गए है तो यहां पर में अब्जेक्टिव के लोगों को यहां पर आत्मनीरभर बननी चाह में लोग कभी भी ऐसे जो चीजे जो है उनको खरीद दे के लिए मार्केट के पर डिपेंडेंडन नहीं थे उन लोग के घर में ही बहुत जदा जो अपनी फ्रूट सो वेजटेबल सो यह फिर जो भी एसेंचल चीजे हैं मौजुद हुआ करते हैं तो यह फिर से स्टार्ट क लिए लगभग तीन से लेके छे साल के जो बच्चे हैं उनके लिए भी एक कडिकुलम जो है यहाँ पे प्रिपर क्या गया है कॉलेज कम्यूनिटी स्किम जो असाम एग्रिकल्चर इनवर्स्टी के अंदर काम करती है तो इसके द्वारा जो बुकलेट से यह बुकलेट कौन से राज्य सरकार ने रिसेंटली एनाउंस किया है कि जो भी माइग्रेंट वर्कर्स जो है आये हैं उस राज्य में तो उन लोगो तीन महीने के लिए फूट ग्रेंट जो है प्रोवाइट किया जेंगे तो आप देख सकते हैं अलग-अलग जगाओ से जो महीने के लिए फूट ग्रेंट प्रोवाइट किया जाएंगे तो यहां पर इकोनोमिक पैकेज जो प्रोवाइट किया है सेंट्रल गर्मेंट ने बीस लाग करों का जो आत्मनी भर भारत अभियान के हिसाब से तो यहां पर डिटेल में मैंने इसके पर वीडियो बना चुक उनको पांच किलोग्रम राइस और तीन अलग अलग यहां पर जो फूट ग्रेंज जा है तीन महीने के लिए उनको प्रोवाइट किये जाएंगे और आसाम के चीफ मिनिस्टर शर्वारंद सुनवाल जी ने उहां पर PNRD डिपार्टमेंट को बुला है कि जो भी उनको यहां पर रिटर्ण होके आ रही है उनको ट्रेनिंग देनी चाहिए और यहां पर आसाम के चीफ मिनिस्टर ने यहां पर काफी जगाओ पर यहां पर मेंशन किया है कि PM किसान स्कीम जो है प्रधान मंत्री किसान सनमान में दी तो इसके तहत काफी irregularities हुई है इसके हिस अलग अलग यहां पर जो problems होती है यहां पर corruption होती है on the basis of beneficiaries eligibility उनके जो authentication है जो जो duplicacy of data तो इसके लिए भी यहां पर काफी strict rules apply के जाएंगा और beneficiary list को यहां पर completely approved ना करने तक जो है इसकी जो next payment जो है यह रोक लिया जाएगा तो इसके हिसाब से हर तीन महीने में यहां पर हर 4 महिने में एक जो किसान को यहाँ पर 2000 मन्थली पेमेर उनके एकाउंट में डिपोजिट हो जाएगे तो अल्रेडी इसके बारे में मैं डिसकस कर चुका हूँ तो IMD ने जो Indian Meteorological Department ने recently कौन से सूपर साइक्लोन के बारे में मैंशन किया है जो इंडिया की E-Zone को यहाँ पर हिट कर चुकी है तो यह साइक्लोन का नाम है साइक्लोन अंफांग साइक्लोन अंफांग तो Indian Meteorological Department ने एक वर्निंग भी दिया था कि 21 मेह तक जो है इसके कुमार संजय कृष्णा ने यहाँ पर कितने पॉसिबल हो से कि यहाँ पर एफोर्ट यह है ताकि डिजास्टर कम से कम रोखा जा सेके और IMD जो है डिस्कवर किया है जिसके जवारा जो अलजाइमर सिंड्रॉम है उसको कम किया जा सके आयाटी गौहाटी आसाम गब्मेंट ने रिसेंट्ली टी गाइडन एंप्लोईस की जो वर्किंग आउर्स है वो आट घंटे से बढ़ा के कितना कर दिया है तो इसके इस आप से बहुत करने के लिए बिकॉज लॉग डाउन के वए से काफी प्रॉब्लम में आगे थी तो यहां पर जो इसको बढ़ा दिया गया था तो यहां पर जो है फिक्स टर्म एंप्लोईमेंट के साथ यहां पर जो डेईली शिफ्ट जो है यह 12 गंटा कर दिया गया था तो जितने भी य यहां पर उन्होंने इसको अब्जेक्शन किया है कि यह 12 गंटे जो है यह काफी ज़्यादा होती है और इसके द्वारा फिजिकल और मेंटल टॉचर भी हो रही है टी गर्डन कमीनिटी के पर तो इसके हिसाब से काफी ज़्यादा प्रोटेस्ट यहां पर होती आ रहे है त तो इसके हिसाब से कितने ज़्यादा रिवर पोर्स जो है इंकरूट किये गए है तो तोटेल जो है जो तो पांच नए पोर्ट इंडिया में और पांच नए पोर्ट जो है बांगनादेश में जो और बाहदुरुबाद में और इसके अलावा जो दो पोर्ट को एक्स्टेंड भी किये जाएंगे कौन्से कौन्से जो कॉलकाथा जो यहां पे दो extended पोर्ट है जो तृबेनी पोर्ट है वो कॉलकाथा पोर्ट के अंदर एक्सेंट किये जाएंगे भारत में और बहादूर बदरपूर पोर्ट जो है करिम गंजा पोर्ट का और बांगलादेश में पहले से ही 6 अलग-अलग जो रिवर पोर्ट मौझूद थे तो 6 अलग-अलग पोर्ट जो भारत और बांगलादेश में मौझूद थे भारत में थे कौलकता, हाल्दिया, करीम गंजो, पांडू, सिलगार और दोबरी में और बांगलादेश में थे ना तो यहां पर बहुत इसकी इंपोर्टेंट्स होती है जैसे कि यहां पर इंटूट किये गए है जुगी खुपा जो है इसके द्वारा किया हो सकता है कि भूटान मेगाले और आसाम को यहां पर काफी मदद अप्रिंग सकते हैं जो धुबडी से लेके जो बंगलादेश तक अगर पहुंचना था तो इसको आट से लेके दस दिन लग जाती है, रोट से अगर जाता परता है, लेकिन रिवर पोर्ट से इसको ट्रांसफर किया जाएगा, तो ये लगभग 600 किलोमेटर का जो रूट है, काफी कम टाइम में य सेंटर ने रिसेंटली एन्वर्मेंटनल क्लियरेंस दिया है, जो ड्रीलिंग टेस्टिंग जो है, हाइड्रोकर्बान्स के लिए, कौन सा नेशनरल पार्क के लिए? तो ये नेशनल पार्क जो है, डिब्रू 141 चनल पार्क, तो यहाँ पे मिनिस्टरी ऑफ अन्वर्मेंट और फोरेस्ट और क्लाइमेट चेंज ने यहाँ पर एक क्लिरेंस दिया है कि जो हाइड्रो कार्बोन की यहाँ पर ड्रीलिंग टेस्टिंग होगी दिब्रूद सोइकोवा नेशनल पर्क के साथ अलग अलग जगाओ पर तो यहाँ पर इसको जो है एक्सेंडर रिच ड्रीलिंग टेक्नोलोजी के हिसाब से टेस्टिंग किये जाएगे तो यह सेंडर का एक्चुली एक टार्गेट है जिसके द्वारा सेंडर जो है अपनी जो एनर्जी जो फिवल उसकी इंपोर्ट को 10 प्रतिशत तक कम करनी चाती है और यहाँ पर नॉर्ट इसमें कोई भी लोगों को या फिर परियावन को कुछ भी शती नहीं पहुंचेगी और यह जो है एक्सेंडर ड्रीलिंग टेक्नोलोजी इसके हिसाब से कोई भी अगर कुआ जो है उसको खोदा जा सकता है लगभग 4 किलोमेटर डेफ टक और दिप्रुष उख्वा जो ने अयौनल को मुझें को मुझे लिखे बतानी है कि आशाम में कितने ऊच्राइट है ने में यह तो बोली दिये मेंने जिसका नाम है COVID-19 Warboard, यह कौन से इनवर्सटी के साइंटिस ने डेवलोग किया है, तो इसको डेवलोग किया है, त्रिपुरा इनवर्सटी के एक साइंटिस ने, तो यह आप देख सकते हैं, यह एक रोबोट जैसी है लगभग, तो इसको जो है हर्जित नाठ प्रोफेसर जो है, तो यहाँ पर जो अलग-अलग मोटर्स के जो स्पेर पार्ट्स है, या फिर जो भी लीड एसीड बेटरी है, ट्रांस्मिटर है, रिसीबर या फिर या फिर या फिर यूएसबी आउट्पूट के हिसाब से इसको जो है, इसको अच्छले बनाए गया था, और थू कामेरा भी है, माइक्रोफोन स्पीकर है, ताकि डॉक्टर्स और यहाँ पर जो पेशेंट है, कम्यूनिकेशन किया जा सकता है, इसमें पंधरा से बीच के तक का भी सामान जो इसमें लोड किया जा सकता है, और इसकी साथ याद रखेगा कि त्रिपूरा से रिलेटेट एक है, कि जी कामेश्वेर राओ, तो इनको as an administrator appoint किया गया है, त्रिपूरा Tribal Areas Autonomous District Council के, और इनको जो है administrator appoint किया गया है, त्रिपूरा के गवर्नर जो है रमेस बाइस के द्वारा, तो यहाँ पे त्रिपूरा Tribal Areas Autonomous District Council का जो पांच साल का जो टैन्योर है, यह बीस मैं दोह जो है, खतम हो गया था, because election होने आप चाहिए था, लेकिन election नहीं हो पा रहे है, तो जब तक election नहीं होगा, तो उसका complete power governor के पास होगा, Recently, मनिपूर का तेरवा जो मनिपूर State Film Awards में कौन से documentary को best award मिला है, कौन सा documentary को इसको best award मिला है, तो यह documentary है IRISE, यह IRISE documentary जो है Life सरीता देवी जो है, लाइस्टरम सरीता ने भी उनके उबर बनाई है, तो इन्होंने जो है Asian Games ने, इन्होंने जो bronze medal जीता था, तो इनके पर यह documentary बनाए गया है IRISE, और जो best feature film award मिला था, पंदम अमादा को और highways of life को best non feature film award मिला था, और यह award जो distribute किया है, आर्ट and culture minister जो मनीपूर के, एल जायनते कुमार ने, तो यह award उन्होंने यहाँ पर present किया था, Recently, गोर्खा association in Arunachal Pradesh, इन्होंने Bollywood के कौन से जो actress है, इनके पर allegation लगा है कि उन्होंने एक word यूज किया है अपनी documentary में, एक जो web series में, जो word है sexiest slut, जो गोर्खा community के against है, यह Bollywood की जो अभीनेत्री कौन है, तो यह Bollywood की अभीनेत्री है, अनुर्ष का शर्मार, तो यह जो है campaign जो actually register किया गया है, National Human Rights Commission के पास, तो यहाँ पे जो है अनुर्ष का शर्मार, जो है recently, उन्होंने एक web series जो है launch किया है, पाताल लोक, जो Amazon Prime वीडियो में अभी release हो रही है, तो वहाँ पे उन्होंने एक word यूज किया था, sexiest slut, जो यहाँ पे एक women character है, उनके ल गुर्खा community के जो लोगों को यहाँ पे sentiments को hurt करती है, तो यह जो complaint जो है, यह file किया है, अरुदनाशल प्रदिश के गुर्खा youth association के द्वारा, तो इसके हिसाब से काफी ज्यादा strong protest भी होई है, जो गुर्खा community के द्वारा social media पे अनुर्ष का शर्माजी के उपर, और recently, जो youth, ministry of youth affairs and sports, जो है किरन रेजिर जो ने, राजीब कांधी इनवरस्टी इटानेगर को select किया है, कि वहाँ पे center of sports, जो है, established किया जाएगा for education and research, जो यहाँ पे national center of sports, science and research के हिसाब से, तो राजीब कांधी इनवरस्टी यह स्थित है, इटानेगर अरुदनाशल प्रदिश में तो आज के हमारे current affairs asamor notice में बस इतना ही, तो यहाँ पे हम लोगोंने लगभग 12 प्रशन को discuss यह लगे, not only 12 प्रशन, इसमें साथ काफी question भी additionally और इसके साथ details भी discuss किये हैं, तो आशा करते हैं, आपको बहुत कुछ चीजी यहाँ पे सीखने को मिलेगी, और यह वीडियो का जो जितनी भी notes है, as a quiz आप लोग हाँ पे हमारी website में यहाँ पे practice कर सकते हैं, और PDF का जो note भी इसी website में आज शाम तक आपको मिल जाएगी, तो आज के वीडियो में बस इतना ही, यह वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगा, इसको please like कीजिए, इसको subscribe कीजिए, इसको share झाइओ, एक भी आपकोशा लोगा, अजै आपकोशा है, यह वीडियो जाहिए, झाजू जैए, आपकोशा है, शेकिए, द कुझे टीए, इसको जाइओ, जланते हैं, जाएओ, झाईँ जा शाम द mapped इसका लोगाने, जाएओ. यह बुशा भाद कीजिए, अजैए धूग, ज